तो स्वागत है आप सभी का Gyapan academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। सो फाइनली आज के इस वीडियो में हम लोग क्लास ट्वेल्थ के उर्दू का चैप्टर नंबर सिक्स कंप्लीट करने वाले हैं, जिसका नाम है Baag o bahar। जी हाँ, चैप्टर का नाम क्या है? Baag o bahar। और ये चैप्टर एक दास्तान है। जी हाँ, दास्तान मतलब समझते हैं ना, बहुत ही लंबी कहानी जिसको हम लोग एक ही बैठक में नहीं पढ़ सकते हैं, उसे कहते हैं हम लोग दास्तान। अफसाना का मतलब होता है कहानी, और जब बहुत ही लंबी कहानी लिख दी जाए तो उसको कहा जाता है दास्तान, जिसको एक ही बैठक में नहीं पढ़ सकते हैं। अभी ये जो चैप्टर है ना, ये दास्तान का समझिए कि एक किताब है। Baag o bahar जो है ना, ये एक दास्तान का किताब है, और पूरा दास्तान आप लोगों को नहीं पढ़ना है। अगर पूरा दास्तान में पढ़ाना शुरू करूँगी तो रात से दिन हो जाएगा और दिन से रात हो जाएगा, और पूरा वीडियो जो है ना बहुत ही लंबा होगा। मतलब आप यूँ कह सकते हैं सोलह सत्रह घंटा का बहुत ही लंबा वीडियो हो जाएगा। तो आप लोगों को इस चैप्टर में पूरा दास्तान नहीं पढ़ना है। ये जो Baag o bahar नाम का दास्तान का किताब है, पूरा किताब पूरा दास्तान नहीं पढ़ना है, बल्कि उसी दास्तान का एक छोटा सा टुकड़ा यानी कि अंश पढ़ना है। यानी कि पूरा फिल्म नहीं देखना है, आप यूँ कह सकते हैं फिल्म का ट्रेलर, जी हाँ ट्रेलर, ट्रेलर ही देखना है। कहानी ऐसी बताई गई है ना इस चैप्टर में, इस आप यूँ कह सकते हैं दास्तान में, जिसे सुनकर आप लोगों को बहुत ही ज़्यादा मज़ा आ जाने वाला है। ठीक है, आखिर में बहुत ही एंडिंग कहानी की गई है, वो आप लोग एंडिंग सुनेंगे तो फिर आप लोगों को लगेगा कि एंडिंग मतलब फिर एक तरह से नहीं बोला जाता है कि क्यूरियोसिटी अंदर से आ जाता है कि आखिर आगे क्या हुआ, जानने की क्यूरियोसिटी अंदर आ जाती है कि आखिर आगे क्या हुआ। मतलब कि कहानी की एंडिंग जो की गई है उसमें एंडिंग नहीं बताई गई है कि आखिर कैसे एंड हुआ है, यानी कि आपको आगे क्या हुआ ये जानने के लिए पूरा दास्तान पढ़ना होगा। ठीक है ना, ये इंसान के अंदर क्यूरियोसिटी जाग जाती है कि आखिर आगे क्या हुआ, तो आगे जानने के लिए आप लोगों को पूरा दास्तान पढ़ना होगा। लेकिन इस चैप्टर में पूरा दास्तान तो दिया नहीं है, दास्तान का एक छोटा सा अंश, छोटा सा इक्तबास यानी कि टुकड़ा दिया गया है, उसको मतलब उसमें क्या कहानी बताई गई है वो मैं आप लोगों को बता दूंगी। और इस चैप्टर यानी कि इस दास्तान के जो दास्तान, दास्तान निगार आप यूँ कह सकते हैं, यानी कि इस चैप्टर के जो राइटर है मुसन्निफ़, वो है Meer aman dehlavi। तो सबसे पहले हम लोग Meer aman dehlavi के बारे में सारा डिटेल्स जो आप लोगों के बुक में दिया गया है वो सभी डिटेल्स को एक बार देख लेंगे कि क्या-क्या बताया गया है इनके बारे में, और जो भी इंपॉर्टेंट टॉपिक है वो आप लोगों को याद रखना है, जो कि मैं बोर्ड पर लिख ही दी हूँ। तो थोड़े देर के लिए हम लोग Baag o bahar नाम की इस दास्तान को, ये पूरी कहानी बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग है, मज़ेदार है, आप लोग एकदम ध्यान से सुनिएगा जब मैं कहानी बताऊंगी। तो अभी आप लोग थोड़े देर के लिए इस चैप्टर को साइड में रख लेते हैं, ठीक है, क्योंकि सबसे पहले Meer aman dehlavi के बारे में जानना ज़रूरी है, जो कि मुसन्निफ़ यानी कि लेखक है, और लेखक से ही ज़्यादातर आप लोग के एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, चैप्टर से भी पूछे जाते हैं, लेकिन चैप्टर से कम और राइटर यानी कि मुसन्निफ़ से ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं। इसी वजह से पूरी कहानी मैं आप लोगों को बताऊंगी इस चैप्टर में आखिर कहानी किस तरह से है और किस तरह से इसकी एंडिंग होती है। और फिर आप लोगों को देखिएगा, जब ये कहानी सुनेंगे तो एंड में आप लोगों को क्यूरियोसिटी होगी, जानने की कोशिश करेंगे आप लोग, मतलब मन करेगा कि काश पूरा कहानी लिख दिया होता, ठीक है, लेकिन एंड कर दिया गया है वहीं पर। तो चलिए सबसे पहले Meer aman dehlavi के बारे में समझते हैं। इनका असल नाम यानी कि रियल नेम जो है वो है मीर अमन। क्या है? मीर अमन, यानी कि Meer aman dehlavi के नाम से ये मशहूर है। तो इनका रियल नेम भी मीर अमन है। इनके बारे में पता लगाने की बहुत ज़्यादा कोशिश की गई, लेकिन इन, इनके बारे में कुछ खास पता नहीं चला। लेकिन जो पता लगाने वाले हैं रिसर्चर, वो जब रिसर्च किए, लोगों से पूछताछ किए, जब पता लगाया गया तो इनके बारे में कुछ कुछ डिटेल्स पता चला है कि इनकी पैदाइश दिल्ली में हुई थी, बस इतना ही पता चला है। अब कब हुई और पूरा मतलब डिटेल्स जानने की कोशिश की गई तो उतना नहीं पता चल सका। बस इतना पता चला कि हाँ, इनकी पैदाइश दिल्ली में हुई थी और इनका जो तखल्लुस था वो लुत्फ़ था, यानी कि शेर व शायरी के लास्ट लाइन में जो नाम यूज़ करते थे वो लुत्फ़, ठीक है। तो रियल नेम मीर अमन, तखल्लुस था लुत्फ़ और पैदाइश इनकी हुई थी दिल्ली में। और ये इनका ताल्लुक़ रईस ख़ानदान से था, यानी कि इनके ख़ानदान में जो भी इनके बाप दादा परदादा वगैरह थे उनका ताल्लुक़ मुग़ल शासकों से था। इसी वजह से बहुत बहुत ही ज़्यादा ज़मीन जायदाद था इनका, इनके वालिद के पास। तो इनके वालिद के पास था तो ऑब्वियसली बात है इनको मिलेगा, क्योंकि अब उनके बेटे हैं ये, तो इनके पास ढेर सारी ज़मीन और जायदाद थी। और लेकिन हुआ ये कि यहाँ पर मैं लिख दी हूँ, अहमद शाह अब्दाली की फ़ौज जब दिल्ली में आई ना तो Meer aman dehlavi का घर जो है ना वो सुरक्षित नहीं रह सका, इनका घर भी छीन लिया गया। उसके बाद से इनकी जितनी भी ज़मीन जायदाद थी, जागीर जागीर भी ज़ब्त कर ली गई सूरज मिल जाट द्वारा। किसने जब्त कर ली? तो सूरज मिल जाट। ये भी क्वेश्चन पूछा गया है कि Meer aman dehlavi की जागीर किसने जब्त कर ली, ऑप्शन में दिया रहेगा सूरज मिल जाट, ठीक है। तो इनका सब कुछ जो है ना एक तरह से लुट गया, जम, इनकी ज़मीन जायदाद मतलब जितनी भी इनकी जागीर थी सब लुट गई और यहाँ तक कि इनका घर भी लुट गया, इनका घर भी सेफ नहीं रह सका, ठीक है ना। अब ये क्या किए, दिल्ली से अजीमाबाद आ गए और अजीमाबाद आकर कुछ दिनों तक वहीं पर रहे, अजीमाबाद में ही। और उसके बाद से तलाश मुआश के सिलसिले में यानी कि नौकरी की तलाश में ये कलकत्ता आए थे और कलकत्ता में कुछ जगह नौकरी किए कुछ सालों तक। उसके बाद से इनकी मुलाकात हुई थी जॉन गिलक्रिस्ट से, ठीक है ना। और 4 मई 1801 को फोर्ट विलियम कॉलेज के हिंदुस्तानी शोबे में ये मुलाजमत करने लगे, यानी कि इनको नौकरी मिल गई फोर्ट विलियम कॉलेज के हिंदुस्तानी शोबा में, यानी कि फोर्ट विलियम कॉलेज में इनको नौकरी मिल गई। कब? तो 4 मई 1801 में, याद रखिएगा। हिंदुस्तानी डिपार्टमेंट था फोर्ट विलियम कॉलेज और वहीं पर इनकी मुलाजमत यानी कि नौकरी लग गई, ठीक है। और कितना रुपये महीना इनको मिलता था? तो चालीस रुपये महीने तनख्वाह पर। उस वक्त चालीस रुपये ही बहुत ज़्यादा हुआ करते थे। अट्ठारह सौ एक की बात हो रही है ना, अभी के ज़माने में भले ही लोग चालीस रुपये को कुछ ना समझते हों, लेकिन उस वक्त की बात ही अलग थी। उस वक्त चालीस रुपये बहुत ज़्यादा हुआ करता था। तो चालीस रुपये तनख्वाह पर ये लगे हुए थे फोर्ट विलियम कॉलेज में, ठीक है। पहले के ज़माने की बात ही अलग थी, अठन्नी चरन्नी चलती थी, हम लोग अठन्नी चरन्नी लेकर ही खुश हो जाया करते थे, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। चालीस रुपये तनख्वाह पर ये लग गए थे फोर्ट विलियम कॉलेज में और ये नौकरी कर रहे थे अठारह सौ एक से। चार मई अठारह सौ एक से ये लग गए और अठारह सौ एक से काम करते करते अठारह सौ छः तक इनके जिस्म में बीमारी हो गई थी, ठीक है ना, यानी कि शरीर में बीमारी हो जाने की वजह से आप यूँ कह सकते हैं कि 1806 तक ये फोर्ट विलियम कॉलेज में काम करते रहे और 1806 में ये सुबुकदोश हो गए, यानी कि रिटायरमेंट इनका हो गया, रिटायर हो गए, ठीक है। फ़ारसी के बहुत ही अच्छे ये जानकार थे, इसी वजह से फ़ारसी की मशहूर एक किताब है जिसका नाम है अखलाक मोहसनी। अखलाक मोहसनी का इन्होंने उर्दू में तर्जुमा यानी कि ट्रांसलेट किया है, उर्दू में ट्रांसलेट किया है, जिसका नाम रखा गया है गंज खूबी। यानी कि अखलाक मोहसनी नाम का एक फ़ारसी का किताब है और इसको उर्दू में ट्रांसलेट करने का काम कौन किए हैं? Meer aman dehlavi ही किए हैं। और जब उर्दू में ट्रांसलेट कर दिए तो उस किताब का नाम तो रखना पड़ेगा ना, क्योंकि अखलाक मोहसनी इसका ट्रांसलेट किया हुआ है उर्दू में, तो उसका नाम रखा गया गंज खूबी। उसी तरीके से चहार दरवेश ये भी एक फ़ारसी की ही किताब थी और इसको भी Meer aman dehlavi ने उर्दू में ट्रांसलेट किया था, यानी कि तर्जुमा किया था, जिसका नाम रखा गया Baag o bahar। और सबसे ज़्यादा Meer aman dehlavi को शोहरत Baag o bahar नाम की ये किताब लिखने की वजह से मिली थी, यानी कि तर्जुमा करने की वजह से ही सबसे ज़्यादा इनको शोहरत मिली, क्योंकि काफ़ी मशहूर हुआ ये Baag o bahar नाम का दास्तान का किताब, ठीक है ना। तो Baag o bahar ये जो है दास्तान का किताब, ये किस किताब का तर्जुमा है? तो याद रखिएगा चहार दरवेश क्वेश्चन पूछ देता है। और चहार दरवेश में, या फिर आप यूँ कह सकते हैं Baag o bahar जो दास्तान का किताब है, इसमें कितने दरवेशों के वाक़यात को बयान किया गया है? तो याद रखिएगा चार दरवेशों के वाक़यात को बयान किया गया है, यानी कि आप यूँ कह सकते हैं कि चार भागों में बांटा गया है, ठीक है। तो क्वेश्चन पूछा गया था कि Baag o bahar में कितने दरवेशों के वाक़यात को बयान किया गया है, ऑप्शन में दिया रहेगा चार, धीरे से टिक कीजिएगा, ठीक है। तो चहार दरवेश नाम के किताब को इन्होंने ट्रांसलेट किया था Baag o bahar नाम से, ठीक है। अब देखिए Baag o bahar ये जो किताब लिखे थे यानी कि ट्रांसलेट किए थे, ये 1801 में मुकम्मल लिख कर तैयार कर चुके थे, यानी कि Baag o bahar नाम का ये दास्तान का किताब जो था ये 1801 में मुकम्मल हो चुका था। और उस वक्त उसका नाम जो था वो चहार दरवेश ही था, क्योंकि चहार दरवेश के नाम से इसको ट्रांसलेट किया गया था। तो अठारह सौ में ये तैयार, अठारह सौ एक में ये तैयार हो चुका था लिखकर, लेकिन उस वक्त उसका नाम चहार दरवेश था। 1802 में इसका नाम बदला गया, यानी कि 1217 हिजरी में इसका नाम बदलकर Baag o bahar रख दिया गया, ठीक है ना।
तो पहली मर्तबा ये Baag o bahar नाम का जो दास्तान का किताब है वो 1804 में कलकत्ता के एक हिंदुस्तानी छपाखाने से तबाह हुआ, यानी कि इसको शाये किया गया, प्रकाशित किया गया, ठीक है ना। याद रखिएगा 1804 में पहली बार कलकत्ता के हिंदुस्तानी छापाखाने से Baag o bahar नाम का किताब जो है ना, दास्तान का किताब, इसको शाये किया गया, यानी कि प्रकाशित किया गया। और फोर्ट विलियम कॉलेज द्वारा ही Baag o bahar नाम का ये जो किताब है इसको लिखने पर पाँच सौ रुपये का इनाम Meer aman dehlavi को मिला था। कब? तो 1802 में, क्योंकि 1801 में ये किताब लिख कर तैयार हो चुका था, ठीक है। 1802 में इसका नाम रख दिया गया Baag o bahar। तो Baag o bahar ये किताब लिखने पर, लिखने की वजह से Meer aman dehlavi को फोर्ट विलियम कॉलेज की तरफ से पाँच सौ रुपये का इनाम मिला था, ये भी याद रखिएगा। और ये भी एक पॉइंट मैं लिख दी हूँ कि मीर मोहम्मद अता हुसैन खां तहसीन जो है ना, मीर अमन के ये किताब लिखने से पहले यानी कि Baag o bahar का तर्जुमा करने से पहले ये खुद चार दरवेश का तर्जुमा कर दिए थे नौ तर्ज मुरस्सा के नाम से। यानी कि मीर मोहम्मद अता हुसैन खां तहसीन जो है ये चहार दरवेश नाम के किताब का तर्जुमा किए थे नौ तर्ज मुरस्सा के नाम से। और नौ तर्ज मुरस्सा ये जो है ना, इसको तर्जुमा किए Meer aman dehlavi. तो इनडायरेक्टली हम कह सकते हैं कि Baag o bahar ये जो किताब है ये चार दरवेश का ही तर्जुमा है, क्योंकि चार दरवेश का तर्जुमा किए थे मीर मोहम्मद अता हुसैन खां तहसीन नौ तर्ज मुरस्सा के नाम से, यानी कि किताब का नाम रख दिया गया नौ तर्ज मुरस्सा, और फिर इसको ट्रांसलेट कर दिए Meer aman dehlavi Baag o bahar नाम के किताब के नाम से, ठीक है। तो आप यूँ कह सकते हैं कि Baag o bahar जो है ना ये तर्जुमा है किस चीज़ का, इनडायरेक्टली चहार दरवेश नाम की किताब का, ठीक है। तो ये पॉइंट याद रखिएगा कि नौ तर्ज मुरस्सा जो है ना ये भी ट्रांसलेट किया वही किताब है। किसने ट्रांसलेट किया है? तो मीर मोहम्मद अता हुसैन खां तहसीन ने। किस किताब से? तो चहार दरवेश नाम की किताब को ही इन्होंने ट्रांसलेट किया है नौ तर्ज मुरस्सा के नाम से, ठीक है ना। और चहार दरवेश ही आप यूँ कह सकते हैं इनडायरेक्टली चहार दरवेश का ही तर्जुमा है Baag o bahar, ठीक है, जो कि Meer aman dehlavi ने Baag o bahar नाम के ये जो किताब है इसको लिखा है, तर्जुमा किया है, ठीक है। तो I hope आप लोगों को Meer aman dehlavi के बारे में सारा डिटेल समझ में आ गया होगा। जितना भी आप लोगों के बुक में डिटेल्स दिया गया था सारा मैं बोर्ड पर लिख दी हूँ और आप लोगों को बता ही दी। तो ये पॉइंट याद रखिएगा, स्क्रीनशॉट लेने का मैं मौका दूंगी, आप लोग टेंशन नहीं लीजिए। चलिए कोई दिक्कत नहीं है, अभी ले लीजिए फटाफट स्क्रीनशॉट। तो अब चलिए हम लोग फटाफट ये जो दास्तान दिया गया है इस चैप्टर में, यानी कि इस दास्तान में जो भी कहानी बताई गई है वो कहानी को समझ लेते हैं। देखिए कहानी शुरू होती है चीन माचीन के बादशाह से, यानी कि चीन माचीन मुल्क का एक बादशाह थे जिनका नाम नहीं बताया गया है, मतलब कि वो उस मुल्क यानी कि उस शहर के बादशाह थे। उनकी तबीयत ख़राब हो गई थी और बहुत ही ज़्यादा तबीयत ख़राब हो गई थी। उनको लग रहा था कि अब मैं इस दुनिया से रुखसत हो जाने वाला हूँ, यानी कि अब मेरी मौत हो जाने वाली है। तो उनका जो बेटा था, बादशाह का बेटा, वो अभी बहुत छोटा था, यानी कि चीन माचीन मुल्क का जो शहज़ादा था वो अभी छोटा था। वो देख रहे थे कि शहज़ादा जो है वो अभी तख्त संभालने के लायक नहीं है, इस मुल्क पर राज करने के लायक नहीं है। इसी वजह से वो अपने छोटे भाई को बुलाए, यानी कि शहज़ादे के चचा जान को बुलाए। शहज़ादे के वो चचा ही ना लगेंगे क्योंकि उसके अब्बू के वो भाई हैं, ठीक है। तो शहज़ादे के चचा को यानी कि अपने छोटे भाई को बुलाए और अपने छोटे भाई से बोले कि देखो अब मेरा आखिरी वक्त आ गया है, मैं इस दुनिया को छोड़कर जाने वाला हूँ, इसी वजह से मैं तुमको इस मुल्क का बादशाह बना देता हूँ और जब मेरा बेटा तख्त संभालने के लायक होगा, इस काबिल हो जाएगा, तो तुम उसको ये तख्त दे देना, यानी कि तुम उसको बादशाह बना देना, क्योंकि मेरा बेटा यानी कि इस मुल्क का जो शहज़ादा है वो अभी तख्त संभालने के लायक नहीं है, इस मुल्क पर राज करने के लायक नहीं है, बादशाह बनने के लायक नहीं है। लेकिन जब वो बादशाह बनने के लायक हो जाएगा तब तुम उसको बादशाह बना देना, लेकिन तब तक तुम तुम बादशाह रहो, ठीक है। तो चीन माचिल चीन माचिन मुल्क के जो बादशाह थे वो अपने भाई को बादशाह बना दिए और वो मर गए। असली कहानी यहीं से शुरू होती है, जब बादशाह की मौत हो गई, ठीक है। अब उनका जो भाई है यानी कि शहज़ादे के जो चचा हैं वो बादशाह बन गए और चीन मा चीन मुल्क पर राज करने लगे। और देखते ही देखते समय बीतता चला गया और शहज़ादा बड़ा हो गया। अब वो तख्त संभालने के लायक हो गया, उस काबिल हो गया, बादशाह बनने के लायक हो गया। लेकिन जब बात आई गद्दी देने की, यानी कि तख्त संभालने की, मतलब चाचा को अब दे देना चाहिए, बादशाह बना देना चाहिए, तो जब बादशाह बनाने की बात आई तो चचा के अंदर लालच आ गई, क्योंकि वो चाहते थे कि मैं बादशाह के पद पर ही रहूं, मैं बादशाह के पद से ना हटूं, मैं चीन माचिल मुल्क पर राज करूं, इसी तरह करता ही रहूं। उनके अंदर ये लालच आ गई और वो शहज़ादे को बादशाह नहीं बनाना चाहते थे, तख्त नहीं देना चाहते थे। इसी वजह से वो क्या किए, वो अपने एक क्या बोला जाता है, नौकर, हाँ नौकर को बुलाए जिसका नाम था मुबारक। और जब मुबारक को बुलाए, उनका प्यारा अपने तो प्रिय नौकर होता है ना, उसी तरीके से उनका ख़ास नौकर था, तो वो अपने नौकर मुबारक को बुलाए और बोले कि तुम जाओ शहज़ादे को कत्ल कर डालो, क्योंकि मैं नहीं चाहता कि मैं उसको बादशाह बनाऊं, उसको मैं ये तख्त दूं, मैं उसको बादशाह बनते हुए नहीं देख सकता, इसी वजह से तुम जाओ और शहज़ादे को कत्ल कर डालो, मार डालो। तो अब यहाँ पर मुबारक जो है ना नौकर, वो थोड़ा चालाकी से काम लिया। मुबारक बोला बादशाह से, हुज़ूर आप बुरा ना माने तो एक राय मैं देना चाहता हूँ आपको। तो बादशाह बोले कि ठीक है बताओ। प्रिय मित्र, प्रिय आप यूँ कह सकते हैं नौकर था तो थोड़ा राय भी लिया करते थे बादशाह। तो मुबारक बोला कि आप एक काम कीजिए, शहज़ादे को मेरे साथ कहीं दूर भेज दीजिए जंगल में, मैं कहीं दूर जंगल में ले जाकर अकेले छोड़ कर चला आऊँगा। और इस तरह आप पूरी आवाम को कह दीजिएगा कि शहज़ादा जो है वो घूमने के लिए गया था या फिर शिकार करने के लिए गया था, तो उधर ही वो लापता हो गया, पता नहीं चल रहा है, उसकी मौत हो गई, ठीक है ना। इस तरह आप बोल दीजिएगा। इस तरह आपके आप पर इल्ज़ाम भी नहीं लगेगा, आपके ऊपर कत्ल का धब्बा भी नहीं लगेगा। नहीं तो इस तरह लोग सोचेंगे कि तख्त यानी कि गद्दी की लालच में चचा ने भतीजों को भी मरवा डाला, कत्ल करवा डाला, तो ये इल्ज़ाम आप पर नहीं लगेगा। आप बोल दीजिएगा कि शहज़ादा घूमने के लिए गया था और उधर ही उसकी मौत हो गई, लापता हो गया, कोई पता नहीं चल रहा है, ठीक है। तो बादशाह को ये तरकीब अच्छी लगी। बादशाह बोले सही बोल रहे हो, तुम एक काम करो, इसी पर अमल करो और कल तुम शहज़ादे को ले लेना और लेकर तुम चले जाना, कहीं दूर छोड़ कर आना। तो मुबारक बोला ठीक है ठीक है। अब क्या हुआ, मुबारक उठा और शहज़ादे को लिया, जैसा कि बादशाह बोले थे कि शहज़ादे को लेकर चले जाना है, तो शहज़ादे को साथ में लिया और लेकर निकल गया। कहीं दूर जाने के बाद, जंगल पार करके कहीं दूर जाने के बाद जो है ना, मुबारक शहज़ादे से ये सारा बात बताया कि उसका चचा जो है ना उसको मार देना चाहता है। बोला कि तुम्हारा चचा जो है ना तुमको मार देना चाहता है तख्त की लालच में, एक काम करो, मैं तुम्हारी मदद तो करना ही चाहता हूँ, इसी वजह से किसी भी तरीके से बादशाह को बेवकूफ़ बनाकर तुम्हें इतनी दूर लेकर आया हूँ, ठीक है। वो क्या किया मुबारक बादशाह का, यानी कि जो पुराने वाले बादशाह थे, यानी कि शहज़ादे के जो वालिद थे, पिताजी, पुराने वाले बादशाह जो जिनका मौत हो गया था, यानी कि इंतकाल हो गया था जिनका, उनका एक दोस्त था जिन्नातों का बादशाह जिसका नाम था मलिक सादिक। तो वो मुबारक जो है ना वो बोला कि मैं चलो तुम्हारे वालिद के जो दोस्त हैं जिन्नातों के बादशाह मलिक सादिक के पास लेकर जाता हूँ, ठीक है, वो तुम्हारी ज़रूर मदद करेंगे और तुम्हारे चचा से तख्त दिलाने में तुम्हारी मदद ज़रूर करेंगे, ठीक है। तो शहज़ादा जो है ना वो मुबारक की बात मान लिया, यानी कि जो नौकर था उसकी बात मान लिया। तो मुबारक क्या किया, जो भी जिन्नातों के जो बादशाह था मलिक सादिक, उसके लिए जो भी सामान हो सकता था बाज़ार से ख़रीद लिया गया, इत्र वगैरह, सुरमा वगैरह, जितना भी चीज़ें होती हैं वो सारा चीज़ ख़रीद लिया मुबारक और चल दिए। किससे मिलने के लिए दोनों जन, तो जिन्नातों के बादशाह मलिक सादिक से मिलने के लिए चल दिए दोनों जन, ठीक है। अब मुबारक जो है लेकर जा रहा था शहज़ादे को, रास्ते में खाली जगह था, मतलब कुछ नहीं दिख रहा था, दूर दूर तक कुछ नहीं दिख रहा था, ठीक है, रेगिस्तान टाइप का दिख रहा था। तो मुबारक बोला शहज़ादे से कि शहज़ादे देखिए अब हम लोग अपने मंजिल के बहुत करीब है, जिन्नातों के बादशाह मलिक सादिक का महल दिख रहा है, अब हम लोग उनसे मिलने वाले हैं। तो शहज़ादा चारों तरफ देख रहा है, उसको दूर दूर तक कुछ भी नहीं नज़र आ रहा था, चारों तरफ रेगिस्तान ही दिख रहा था, कुछ नहीं नज़र आ रहा था। तो शहज़ादा बोला कि हमको कहाँ कुछ दिख रहा है, हम लोग अपने मंजिल के कहाँ करीब है, कहाँ कहाँ महल आपको दिख रहा है, हमको तो दिख ही नहीं रहा है। तब क्या किया मुबारक, एक सुलेमानी सुरमा निकाला और शहज़ादे के आँख में लगाया। जैसे ही वो सुलेमानी सुरमा लगाया तो शहज़ादे को सब कुछ दिखने लगा, यानी कि जिन्नातों का महल दिखने लगा, ठीक है ना, जिन्नात इधर उधर फिरते हुए नज़र आ रहे थे, ठीक है, तो सब कुछ दिखने लगा, महल वगैरह दिखने लगा।
तब बोले कि अच्छा अब दिखने लगा है। तो दोनों जन एंटर किए, महल में अंदर गए, महल के अंदर गए और उसके बाद से क्या देखते हैं कि पूरा कालीन बिछा हुआ है लंबा और बीच में तख्त है, यानी कि जिन्नातों का बादशाह का जो तख्त होता है, गद्दी, वो है। और उसी पर जिन्नात के बादशाह जो मलिक सादिक है वो बैठे हुए हैं और साइड साइड में मंत्री जो है <laughs> वो बैठे रहते हैं, तो मंत्री भी बैठे हुए हैं। तो ये एंटर किए लो और जाकर मुबारक जो है ना सारा बात बताया मलिक सादिक से, बताया कि ये शहज़ादे के जो चचा है वो लालच में आकर शहज़ादे को कत्ल कराना दे, करा देना चाहते हैं, आप उसकी मदद कीजिए तख्त दिलाने में, ठीक है, कुछ कीजिए। मलिक सादिक से कहते हैं मुबारक, क्योंकि आप जो है शहज़ादे के वालिद के दोस्त हैं तो ज़रूर हम आप इसकी मदद करेंगे, ये मुझे पूरा यकीन था, इसी वजह से हम आपके पास आए हैं। तो जो जिन्नातों के बादशाह मलिक सादिक थे वो सारी बात सुन लिए और फिर आखिर में बोले कि ठीक है, मैं तुम्हारी मदद करूँगा, लेकिन इसके बदले में तुम्हें मेरा एक काम करना होगा। अगर तुम वो काम कर देते हो ना, तुम्हारा तख्त मैं दिलवा कर रहूँगा, किसी भी हाल में मैं तुम्हारी मदद करूँगा, बस तुम मेरा एक काम कर दो। तो मुबारक और शहज़ादे कुछ देर तक सोचे और फिर बोले कि ठीक है, बताइए मलिक सादिक, आपका क्या काम करना है हमें। तो मलिक सादिक जो है ना एक कागज़ टाइप का, लिफाफा टाइप का निकाले और शहज़ादे को दिए। शहज़ादे को देते हुए बोले कि इसमें जो तस्वीर है, यानी कि जिस लड़की की तस्वीर है, उसे तुम्हें ढूंढ कर लाना होगा। अगर ढूंढ कर ला देते हो तो तुम जो कहोगे मैं करूँगा, तुम्हारा तख्त जो है ना तुम्हारे चचा से दिला कर रहूँगा, ठीक है। तो शहज़ादा जो है उस लिफाफे से तस्वीर को निकाला। जैसे ही लड़की की तस्वीर को देखा ना तो बेहोश होते होते बचा, क्योंकि उस जिस लड़की की तस्वीर उस लिफाफे में थी ना, मतलब उस कागज़ पर थी, वो इतनी ज़्यादा खूबसूरत कि उतनी खूबसूरत लड़की वो ज़िंदगी में कभी नहीं देखा था। मतलब बहुत ज़्यादा खूबसूरत थी, लाखों में एक, देख कर वो बेहोश होते होते बचा। तो उस वक्त उस वक्त मलिक सादिक, जिन्नातों का बादशाह जो था मलिक सादिक, वो ताकीद किया, यानी कि शहज़ादे को धमकाया, बोला कि देखो लड़की खूबसूरत है और तुम इस भावना में आकर अगर कुछ दूसरा कदम उठा लेते हो और लड़की को लेकर नहीं आते हो तो समझ लेना कि मुझसे बुरा कोई नहीं होगा, मुझसे बड़ा दुश्मन तुम्हारा कोई नहीं होगा। तुम्हें किसी भी हाल में इस लड़की को हमारे पास लाना है, ठीक है, और ये काम करोगे तभी मैं तुम्हारी मदद करूँगा। अब ये बात मलिक सादिक बोल दिए। अब ये लोग तलाश में निकले। किसकी तलाश में? तो वो जो लड़की थी, तस्वीर जो था, जिस लड़की के तस्वीर था, उस लड़की की तस्वीर को लेकर हाथ में और ये उस लड़की को ढूंढने के लिए निकले। सात सालों तक ढूंढते रहे, इधर उधर भटकते रहे, अलग अलग मुल्क में अलग अलग शहर में जा जा कर ये ढूंढ रहे थे। सात सालों तक ढूंढते रहे, सात साल बीत चुके थे, लेकिन वो लड़की नहीं मिली थी। सात सालों के बाद ढूंढते ढूंढते ये एक मुल्क में गए, यानी कि किसी दूसरे मुल्क में गए। वहाँ पर जाने के बाद वहाँ उस मुल्क का जो मतलब नज़ारा था वो देखने लायक था, बहुत ज़्यादा खूबसूरत था, ठीक है। और उस मुल्क में जब पहुँचे तो शहज़ादा एक भिखारी को देखा। वो एक अंधा फ़कीर था, आप यूँ कह सकते हैं हिंदुस्तानी भिखारी था। तो यहाँ पर क्वेश्चन ये भी पूछा जाता है कि Baag o bahar dastan का जो इकतबास दिया गया है आप लोगों के बुक में, इसमें कितने मुल्कों का जिक्र है? तो याद रखिएगा, एक तो चीन माचीन और एक हिंदुस्तान, दो मुल्क का जिक्र है, दो देश का जिक्र किया गया है, याद रखना है। तो वो जब देखा शहज़ादा फ़कीर को कि वो एक अंधा फ़कीर है और वो मांग रहा है, भीख मांग रहा है, लेकिन कोई भी उसको भीख नहीं दे रहा है, कोई भी नहीं दे रहा है, भीख मांग रहा है, बेचारा परेशान है, कोई भी भीख नहीं दे रहा है। तो शहज़ादा जो है ना जाकर एक अशरफ़ी उस भिखारी को दे देता है। अब वो अशरफ़ी लेकर यानी कि भीख लेकर फ़कीर जो है ना शहज़ादे को ढेर सारी दुआएं देता है। कहता है कि लगता है कि तुम इस शहर में नए आए हो, क्योंकि यहाँ पर लोग भीख नहीं देते हैं, तुम लग रहा है इस शहर में नए आए हो, खुदा तुम्हारी हर ख्वाहिश को पूरा करे। ढेर सारी जो दुआएं दी जाती हैं, ढेर सारी दुआएं देता है फ़कीर। लेकिन बेचारा शहज़ादा वहाँ पर ये सोच रहा होता है कि खुदा कहाँ हमारी ख्वाहिश को पूरा कर रहा है, सात साल से जिसकी तलाश में निकला हूँ वो अभी तक नहीं मिली, मतलब ये मन में ही सोचता है। और फ़कीर क्या करता है, अशरफ़ी लेकर चल देता है। अब उस फ़कीर का पीछा शहज़ादा और मुबारक दोनों जन करते हैं, यानी कि उस फ़कीर के पीछे पीछे जाते हैं। फ़कीर चलते चला जाता है और एक महल के सामने जाकर खड़ा हो जाता है। वो महल देखने के बाद शहज़ादा ये सोचता है कि ये महल जब नया होगा ना, वो महल बहुत पुराना दिखता है, बहुत पुराना हो गया रहता है। और उसी महल के सामने जाकर वो फ़कीर खड़ा हो जाता है और वो जो महल रहता है उसको देखकर शहज़ादा ये सोचता है कि ये महल जब नया होगा तब कितना खूबसूरत ये दिखता होगा। और इधर फ़कीर जो है ना महल के सामने आकर खड़ा हो जाता है और कहता है कि ये लो, किसी नेक इंसान ने मुझे भीख दी है और उस मतलब जो अशरफ़ी दी उसे मैं ख़रीद कर ये ढेर सारा सामान लेकर आया हूँ, कपड़े लाया हूँ पहनने के लिए और खाना बनाने के लिए भी कुछ सामान लेकर आया हूँ, ये लो जल्दी ले जाओ, ठीक है। तो उस महल में से जो लड़की बाहर निकल कर आती है ना, उस लड़की को देखकर शहज़ादे और मुबारक दंग रह जाते हैं, क्योंकि वो लड़की कोई और लड़की नहीं रहती है, बल्कि वही लड़की रहती है जिसको सात सालों से वो लोग ढूंढ रहे होते हैं।
और उस लड़की की खूबसूरती मतलब इतनी ज़्यादा खूबसूरत थी कि उसको देखकर, उस लड़की की खूबसूरती को देखकर बेचारा शहज़ादा जो है ना वहीं पर बेहोश हो जाता है। अब बेचारा मुबारक जो है नौकर, वो जगाता है, इसको उठाता है, इसको क्या हो गया, उठाता है, वो बेहोश हो गया रहता है शहज़ादा, तो ये उठाता है, पूरा परेशान रहता है। अब ये देखकर फ़कीर रहता है और उसकी जो बेटी रहती है लड़की, वो आ जाते हैं वो लोग भी और जगाते हैं, उठाकर फिर महल के महल के अंदर लेकर जाया जाता है और पानी मुंह पर मारा जाता है। तो तब शहज़ादा जगता है और उस फ़कीर की जो लड़की रहती है, बेटी रहती है, वो एक कोने में जाकर खड़ी हो जाती है खम्बे के पास। तब जो वो फ़कीर है वो बोलता है कि बताओ तुम इस शहर में क्यों आए हो, किसकी तलाश में हो, क्या ढूंढ रहे हो तुम, ठीक है। तब उसी वक्त शहज़ादा जो है ना वो तस्वीर निकाल कर उस फ़कीर को देता है और लेकिन ये सच्चाई नहीं बताता है कि इसको किसने दिया है, मतलब ये नहीं बताता है कि इसको मलिक सादिक ने दिया है, यानी कि जिन्नातों के बादशाह ने दिया है और हमें तलाश के लिए भेजा है, ये नहीं बताता है। वो ये कहता है कि ये मैं किसी सौदागर से ये तस्वीर लिया हूँ और इस, ये इस लड़की को मैं ढूंढ रहा हूँ सात सालों से, ठीक है, लेकिन ये लड़की कहीं नहीं मिल रही थी और आज मुझे साक्षात <laughs> देखने को मिल गई, ठीक है। तो वही ये सारा बात जो है ना शहज़ादा झूठ बोल देता है कि मैं इसको, इस तस्वीर को किसी सौदागर से लिया हूँ और इस लड़की को ढूंढ रहा था मैं, ठीक है। तो ये बात सुनता है फ़कीर, तो फ़कीर जो है ना वो अपने बारे में बताता है कि देखो ये जो तुम हमारे हालात देख रहे हो ना, हम लोग कभी ऐसे नहीं थे, हम लोग फ़कीर थे ही नहीं, हम लोग का ख़ानदान तो रईस ख़ानदान था, पूरे शहर में हमारा नाम हुआ करता था, हमारे पूरे ख़ानदान का नाम हुआ करता था और हमारी एक बेटी पैदा हुई थी जो कि बहुत ज़्यादा खूबसूरत थी, मतलब उसकी खूबसूरती के चारों तरफ चर्चे थे और वो वही लड़की थी जो बगल में खड़ी हुई थी। तो चारों तरफ उसके चर्चे हो रहे थे, मतलब लाखों में एक आदमी, उसके जैसा कोई खूबसूरत लड़की इस दुनिया में थी ही नहीं, बहुत ज़्यादा खूबसूरत थी। और वही खूबसूरती के चर्चे जो है ना एक मुल्क का शहज़ादा जो है ना वो सुन लिया रहता है। तो शहज़ादा जो है ना जब हमारी बेटी की खूबसूरती के बारे में सुना रहता है तो वो ठान लेता है कि वो हमारी बेटी से ही शादी करेगा। तो वो अपने वालिद से कहता है कि हमारी शादी जो है ना, मतलब मैं शादी करूँगा तो उसी लड़की से करूँगा, ठीक है। तो उसके जो वालिद है वो हमारे पास आए थे कि आप अपनी बेटी का शादी हमारे शहज़ादे से करा दीजिए। तो मैं ये सोचा था कि हमारी बेटी तो बड़ी हो ही गई है, एक ना एक दिन इसे इसे तो ब्याहना ही है, यानी कि शादी करनी ही है, और यहाँ पर ख़ुद चल कर रिश्ता आया है और ये खुद मतलब बादशाह हैं और शहज़ादे से शादी हो रही है, मतलब इतने बड़े ख़ानदान में इतने बड़े लोगों से रिश्ता तय हो रहा है, तो ये तो बहुत अच्छी बात है। तो मैं क्या कर दिया कि उस लड़के से शादी मैं अपनी बेटी का तय कर दिया और उसके बाद से शादी की तैयारियां जो है ना धूमधाम से होने लगे। और यहीं पर जो है ना ये कहानी का दी एंड हो जाता है। अब क्या हुआ, किस तरह से हुआ कि ये लोग फ़कीर बन गए, यानी कि वो जो फ़कीर बता रहा था अपने बारे में और उसकी बेटी जो साइड में खड़ी थी, ये लोग फ़कीर कैसे बन गए। अब ये पूरी कहानी जानने के लिए आप लोगों को पूरा दास्तान पढ़ना होगा, Baag o bahar नाम का दास्तान। तो यहाँ पर क्यूरियोसिटी जाग रही है ना कि मतलब क्यूरियोसिटी हो रही है ना कि आगे की भी कहानी होती तो कितना अच्छा रहता। तो अगर आप लोगों को आगे की कहानी जानना है तो पूरा दास्तान पढ़ना होगा, लेकिन आप लोगों के बुक में जितना कहानी दिया गया था वो सारा मैं कहानी बता दी, बस यहीं पर ले जाकर एंड कर दिया गया है। यहीं तक आप लोगों के बुक में बताया गया है कि शादी की तैयारियाँ धूमधाम से होने लगी। अब ये लोग कैसे फ़कीर बन गए, अब आगे की कहानी नहीं बताया गया है, ठीक है ना। तो फाइनली यहाँ पर इस चैप्टर का दी एंड होता है। I hope आप लोगों को चैप्टर पूरा समझ में आया होगा और इस चैप्टर के जो राइटर हैं Meer aman dehlavi, इनके बारे में सारे डिटेल्स तो मैं बता ही दी, वो हर एक डिटेल समझ में आया होगा। समझ में आया है, पूरी कहानी अच्छी लगी है, वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को अभी तक आप लोगों ने लाइक नहीं किया है तो फटाफट लाइक कर दे, लाइक तो बनता है। और कमेंट में भी लिखकर बताएं कि हाँ हमें चीज़ें समझ में आ रही है, और जितना ज़्यादा हो सके वीडियो को शेयर करना है अपने पड़ोसी, अपने दोस्तों के पास, जितने भी आप लोगों के रिश्तेदार हैं चाहो तो शेयर कर दीजिए। और हो सके तो आज की इस वीडियो का स्टेटस तो ज़रूर लगना चाहिए, ठीक है। तो स्टेटस लगा दीजिएगा हो सकेगा तो। और चैनल पर अगर आप लोग नए नए आए हुए हैं, हमारे वीडियोस को पहली बार देख रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ऑन कर लीजिएगा, ताकि जब भी, भी वीडियो अपलोड हो तो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे, ठीक है ना। स्क्रीनशॉट तो आप लोग ले ही लिए हैं। तो चलिए आज की इस वीडियो को हम लोग यहीं पर एंड करते हैं, फिर मिलेंगे हम लोग अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।